नाक सना और समर्थने की अरुन मा शेटी और तहलका की चुगली बताया दोनों कांटेस्टेंट्स को गर में सबसे ज्यादा कमजोर वर्ल सल्मान खान का कॉंट्रोवर्शियन रियालिटी शोट पिक पॉस सीजन सविंटीन के लाइफ फीड में आज हमें देखने को मिला सना रईस कान विक्की और के बीच में काफी ज्यादा घर के अंदर तड़ाई हो रही होती है जिसमें समर्थ का भी बहुत ही बड़ा हाथ होता है यहाँ समर्थ ही वो कंटेस्टेंट है जिन्होंने दिल वालोई को पास जाकर डम मकान में जो भी बाते हुई थी वो बताई थी इस बात को लेकर तहलका जो है समर्थ से काफी ज़्यादा नाराज भी नज़र आते हैं साथी साथ इस बात को लेकर घर में काफी ज़्यादा बवाल मैचता है यहाँ पर सना जो है वो ये भी शुकायत करती हुई नजर आती है कि तहलका और अरुन मार्शेटी को मेरे बागी कंटेस्टन से बातचीत करने में काफी ज्यादा प्रॉब्लम है वो चाते हैं कि मैं पूरे टाइम यही दम के कमरे में बैट कर उनके साथ बातचीत करती रहूँ इस बात पर समर्त और अनुराग भी हामी वड़ते हैं सभी कहते हुए नजर आते हैं कि इनको ये प्रॉब्लम है कि हम घरवाले बागी कंटेस्टन से बातचीत नहीं करें यहाँ पर सना कहते हुए नजर आई लेकिन गेम तो यही है कि एक एक इंडिविज्वल के साथ हमें अपना अलग बॉंड क्रियेट करना है और हर कंटेस्टन के साथ हमारी बॉंडिंग हो ली चाहिए इंडिविज्वल हमारी वन टो बन कंवस्टिशन होनी चाहिए ऐसा तो नहीं है कि मैं यहाँ पर बैट गर सिफ उनी से बात करूँ क्योंकि मैं इस मकान में रहती हूँ यहाँ पर अनुरा कहते हुए नजर आते हैं कि हमारे कमरे में सीरियसली ऐसा कोई है ही नहीं जिसके साथ कॉम्पिटिशन किया जा सके दम का कमरा जो है उसमें कोई भी ऐसा नहीं है जिसके साथ कॉम्पिटिशन हो समर्थ पर बातों पर हामी पढ़ते हुए नजर आते और कहते हैं कि मैं तो कब से यही चीज कह रहा हूँ कि यह दोनों सिर्फ यहाँ पर लेटे रहते और बातचीत करते रहते इसके लावा इनका कोई भी काम नहीं है बले आपर दम के मकान में काफी ज्यादा फूट देखने को मिल रही है सना तो यह तक कहती होई नजर आए कि उन्हें अपना कमरा चेंज करना है बले अब यह देखना काफी ज्यादा दिल्चस्प होने वाला है कि दम के मकान में पढ़ रही यह फूट आखिर कहां जाकर रुखती है बले आपका इस अपडेट के बारे में क्या कुछ है कहना हमें कॉमेंट्स में जरूर बताए ऐसी है अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें